गाइस आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे यूट्यूब ब्रेंड अकाउंट आखिर क्या है क्या हमें बनाना चाहिए यूट्यूब ब्रेंड अकाउंट क्या खास बात है यूट्यूब ब्रेंड अकाउंट में क्या यूट्यूब ब्रेंड बनाना से हमारा चैनल जल् पहली बार साइन इन करते हैं अपने Google अकाउंट से YouTube में तो उसी समय हमारा एक अकाउंट क्रिएट हो जाता है वो होता है default account ओके जो हमारे Google पे जो हमारा name होता है उसी name से हमारा YouTube चैनल क्रिएट हो जाता है पर guys YouTube पे आप एक email से एक channel नहीं बलकि बहुत सारे channel create कर सकते हो उन channels को बोलते है brand account जो आप normally default नहीं बलकि आप create करते हो channels तो आखे क्या फर्क है दोनों में दोनों में कुछ फरक नहीं है कुछ खास major फरक नहीं है बस आप YouTube brand account में आपको YouTube कुछ extra features देता है जो आपके personal account में नहीं होता ओके नाम से ही पता चल रहा है it is for company for a brand ओके जिसका कोई company है या कोई brand है उन सब के लिए तो उन सब में क्या खास बहुत हो सकती है वो यह कि आप अलग अलग लोगों को अलग अलग रोल दे सकते हैं manage करने के लिए आपका account क्योंकि आप एक company है तो आप दिन भर खुद अकेले manage नहीं कर सकते है एक channel आपको और भी बहुत सारे काम होते हैं तो आप काम distribute कर सकते हो अलग अलग रोल तो दे देते हो पर आपका personal information leak नहीं होता आपका date of birth आपका name leak नहीं होता आपके बहुत सारे personal information google account में ऐसे होते हैं जो अगर आप किसी को email और password दे देते हो तो leak हो जाएगा कि उन्हें पता चल जाता है पर ऐसे में अगर आप रोल देते हो अलग अलग वह आपके manage तो कर पाएंगे account को पर personal information नहीं जान पाएंगे ओके गाइज तो यह बहुत ही important feature है जो आप के personal information को secure रखता है ओके अगला सवाल यह आता है कि क्या हम YouTube brand account बनाने से हमारा channel जल्दी ग्रो होता है तो गाइज यह बिल्कुल गलत है ऐसा कुछ नहीं होता डिफॉल्ट account से बिल्कुल similar है YouTube brand account बस फरक यह है इसमें आपको manage करने के लिए extra feature से ओके और गाइज आप उस पे जैसे ग्रोगा डिफॉल्ट account जैसे ग्रोगा आप वीडियो डालोगे तो similarly इस पे भी ग्रोगा ओके और ऐसा कुछ बात नहीं है कि कोई channel पहले monetize होगा इसमें features से YouTube के explore करके देखो हो सके आपके काम आजाए okay तो मैं कहूंगा बना लो मेरा भी यह जो account है यह brand account है okay तो मेरे हिसाब से आपको बना लेना चाहिए features है YouTube का दिया गया free है explore करो guys बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है okay guys हमने कर लिया decide के हम भी YouTube brand account बनाएंगे पर आखि से कुछ में लाएंगे और easily आप create कर लो okay तो चलिए अभी मैं लेकर चलते हूं आपको अपने mobile screen पर और जानते हैं कि कैसे आप YouTube brand account create कर सकते है okay so guys हमें brand account बनाने के लिए computer की ज़रूरत नहीं हम अपने mobile पे बड़े असानी से बना सकते है okay so guys हमें जाना है Chrome पे जैसा कि आप देख सकते हैं इधर mobile screen पे हम गए Chrome पे okay हमें search करना है YouTube YouTube पे गए हम okay हमने search किया YouTube और guys हमें Chrome में YouTube open करना है okay open in a new tab हम गए YouTube पर guys हमें इसका desktop mode on करना है okay mobile mode में नहीं desktop mode on करके होगा okay तो आप इधर icon top side right corner में okay आप इधर देखो एक आइकन था ना यह menu icon okay उसपर क्लिक करो उसपर क्लिक करने के बाद नीछे scroll करोगे तो आपको मिल जाएगा desktop side का बटन उसे tick कर दो desktop mode on हो जाएगा okay अभी desktop mode on करने के बाद हमें जाना है अपने account यॉला icon पे okay settings पे click करो settings पे click करने के बाद आपको यह options आएगा योड चैनल का योड चैनल का page खुलेगा अब यहां पे आपको click करना है add or manage your channel आपका जो icon दिखा रहा है उसके just नीचे second number पे add or manage your channel उस पे click करना है हमें add or manage your channel पे then यहां पे option आजाएगा create account का okay so guys देखो इसमें जो Sabir Ali है वो मेरा default account है और Sabir Fit Vlogs वो मेरा brand account है आप और भी brand account create कर सकते हो okay यह एक तो एक ही नहीं बल्के आप बहुत सारे create कर सकते हो brand account तो आपको बस click करना है create a channel okay create a channel पे आप click करो तो यह देखो क्या page खुला create your channel name you can use your brand name or another name a good channel name represents you and your content okay you can change your channel name at any time okay so guys यह brand account होगा पर आप इसे कभी भी change कर सकते हो अपने मर्जी से okay तो आप जो भी आपको नाम देना है x y z हमने दिया इसे tick कर लेना है कि हाँ हम agree करते है टमसन कंडिशन से okay and create यह देखो हमने create कर दिया create पे click किया हमने और हमारा channel बहुत आसानी से create हो गया guys हमारा channel create हो गया एक click में हमारा channel create हो गया okay so guys अभी हम गये so guys अभी हम गये YouTube पे okay चलो check करते हमारा channel create हुए कि नहीं अभी हमने create किया था तो यह देखो guys हमारा channel create हो चुका है x y z name वाला भी okay हमारा जो default account था साविर ली और हमारा जो brand account था साविर fit blocks और और एक brand account create हो गया x y z के name से okay so guys आप जिस भी name से चाहो create कर सकते हो तो काफी simple है ना guys brand account create करना आप अभी जाओ और अपना brand account create करो okay guys I hope के video आपको समझ में आया होगा और आप आज आपने कुछ नहीं सीखा होगा YouTube brand account कैसे आप बना सकते है okay so guys I hope के video आपको अच्छा लगा हो अगर अच्छा लगा हो तो make sure to like this video and subscribe this channel and guys before ending this video मैं आपके साथ कुछ share करना चाहता हूँ यह है कि मेरा एक vlogging channel भी है जैसा कि आपने देखा okay sabir fit vlogs उस पे मैं vlogging videos डालने वाला हूँ मैंने just create किया है उस पे अभी बस 19 subscribers है तो subscribe करके support दिखा दीजिए मैं उस पर जल्दी video लाने वाला हूँ okay and guys I hope कि आपको video अच्छा लगा होगा और आपको समझ में होगा अगर किसी चीज में doubt रहेगे आपको इस video में तो आप उसे instagram पे message करके भी पूछ सकते हो instagram पे मेरा id similar है मेरे channel name से वो भी है sabir fit vlogs आप मुझे उदर message करके पूछ सकते हो and guys अगला video आपको किस topic पे चाहिए और आप comment में जरूर बताना guys and जाके create करो अपना brand account और नए feature YouTube के नए features को explore करो guys कुछ सीखने को मिलेगा okay so तब तक के लिए दे